प्रदर्शन की कुछ तस्वीरों के साथ आयाईटी मदरास के एक चात्र गुट को बैन कर देने आके खिलाफ इस वक्त प्रदर्शन हो रहा है तस्वीरे आप देख रहे हैं इसी मामले को लेकर राहुल गांदियों स्मृती रानी के बीच ट्विटर वार भी छिड़ा हुआ क्योंकि पीम की आलोचना करने पर आयाईटी मदरास के एक चात्र गुट को बैन कर दिया गया था और इस वक्त इस बैन के खिलाफ प्रदर्शन किया जा रहा है चेन्ने की तस्वीरें इस वक्त आप देख रहे हैं IIT मदरास के बाहर चात्र प्रदर्शन कर रहे हैं चात्र ग्रूप के पर बैन के खिलाफ ये प्रदर्शन हो रहा है प्रदर्शन कर रहे हैं चात्रों को इस वक्त देखिए पुलिस भी वहाँ पर पहुँची हुई है इन्हें शान्द करने के लिए इन्हें वहाँ से ख़देने की कोशिश की जा रही है हम बेच कर पेरियर स्टूडन्स सरकल ग्रूप पर प्रतिबंद लगा दिया गया था उनके खिलाफ शिकायत मिली थी ऐसा HRD मिनिस्ट्री की और से कहा गया है कि उस शिकायत में इन पर दलिच छात्रों को भड़काने का आरोप लगाया था जिसके बाद मानफसन सादन विकास मंत्राले ने पूचताच की थी उसके बाद कारवाई की थी और इस ग्रूप को बैन कर दिया था अम बेटकर पेरियार स्टूडन्स सरकल ग्रूप है ये जिसे बैंड किया गया था और उसके बाद इस वक्त चेन्नई में इसके खिलाफ प्रदर्शन हो रहा है सरकार की आलोचञा की थी एक ग्रूप ने और उसे बैंड कर दिया गया था उसपर हिंदी के इस्तिमाल और बीफ बैंड से जड़े विवादों को लेकर दले चात्रों को भरकाने का आरोप लगाया गया था और ग्रूप को बैन कर दिया गया था बेटकर पेरियार स्टूडन सिर्कल ग्रूप को जब बैन किया गया उसके बाद तमाम सवाल खड़े हुए स्मृती एरानी के उपर भी तमाम सवाल खड़े हुए क्योंकि मानस इंसादन विकास मंत्री है वो और इसी मंत्राले को शिकायत मिली थी जिसके बाद पूछताज की गई थी और उसके बाद कारिवाई हुई थी आलगि इसके बाद राहुल गांधी ने भी इसी मामले को लेकर सवाल खड़े किये थे और ट्विटर वॉट चड़ गया था राहुल गांधी और स्मृती रानी के बीच स्मृती रानी ने राहुल गांधी को खुली बहस की चुनाथी दे दी है लेकिन इस सब के बीच चेनलई में इस बैंड के खिलाफ प्रदरशन हो रहा है चात्र प्रोदर्शन कर रहे हैं मदरास आई आई टी के ठीक बाहर बड़ी संक्यावे पुलिस बल भी वहाँ पर मौजूर है इस वक्त बस में भड़ा जा रहा है इन चात्रों को जो की वहाँ प्रोदर्शन कर रहे हैं प्रोदर्शन कर रहे हैं आई आई टी मदरास के ठीक बाहर चात्रों संक्षन ने सरकार की आलोचना की थी आलोचना करना महंगा पड़ा ग्रूप पर बैन लगा दिया गया और अब इनके समर्थन में तमाम चात्रों सरकों पर उतर गए हैं इससे पहले बीती रात मारत संसादर विकास मत्री स्मिती रानी ने क्या कहा था वो भी सुन लेते हैं विशे एक स्वतंत्र सेक्षिक संस्थान का विशे है इसकी जिम्यदारी भारत सरकार पर मड़ना मात्र राजनीती करना है जो कॉंग्रेस पार्टी ने की मेरा इस बात का विश्वास रहा है कि एक लोकतंत्र में अगर वाकई हम चाहते हैं कि सिक्षा देश को सशक्त बनाने का माध्यम बने तो आप सिक्षा के ओपर चर्चा कीजिए आप बताएं कि आप क्या चाहते हैं हम नई सिक्षा नीती पर चर्चा कर रहे हैं लेकिन अगर आप राजनीती करना चाहते हैं करें यह आपका अधिकार है लेकिन राजनीती करने का मतलब यह नहीं कि आप एक कामकाजी महिला के घर पे आके उसके दर्वाजे को जोर जोर से पीटें उसके बच्चे घर पर अकेले हों और आप अपना जोर दिखाएं ये लोग तंत्र नहीं हो सकता तो स्मिती रानी ने बीती रात ये बात कही थी और उसके बाद आज सुभा चात्र प्रदर्शन कर रहे हैं चैन्नाई में चात्रों को एक बड़ा सा ग्रूप है जो की IIT मदरास के बाहर मौजूद है इस वक्त पुलिस के साथ उनकी धक्का मुकी हो रही है ने खदेरने के लिए पुलिस को अबल का इस्तिमाल करना पड़ा है ये देखिए तस्वीरें इन चात्रों को वहां से खदेरने की कोशिच हो रही है अंबेटकर पेरियर स्टूडन्स सर्कल ग्रूप जिस पर बैन लगाया गया था उस बैन के विरोध में चात्र सडकों पर इस वक्तों उत्रे हुए है पुलिस इने वहां से हटाने की कोशिच कर रही है आई आई टी मद्रास के ठीक बाहर इस वक्ती प्रदर्शन हो रहा है